तो हे गाइस कैसा अब सब्सक्राइब फरक ने पड़ता आपके एक पे अरो दस पे अरो पचास पे अरो जो आज में पांच चीज़ बताने वाला हूं यह आपकी केज में तीन सो पैशेट दिन होनी ही जब्सें हमारे बेडिग भी बहुत करते हैं इसे बहुत जल्दी हीड पे बहुत जादा इंपोर्टन्ट भी है वागव कर आएं पर्स पॉइंप कर ग्रेट एंड सेंड वेट एंड संसे पौइंट आता है लहारी नमक के अधर आयोडीन से लिए बहुत ज़ए अशेन्शियल कर रहा है ललुके चल पैजे एक्ट्रस अधिमाउल जाते हैं और उसलिके बारे होंगे उस तरीकसे आपकी बर्ट की चोच कभी नहीं बढ़ेगी तो यह था हमारा सेकंड पॉइंट की तरफ थर्ड पॉइंट हमा है हमारा कटल फिश बोन कटल फिश बोन हमारा कैलसियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है जो कि समुझ जिसे हिंदी में समुद्री जाग भी कहते हैं जो हमार को किसी भी पैट सोर पर एवी लेबल हो जाता है बहुत इजी जो की देड़ सोर्पे का एक पीस हमें मिल जाता है किसी किस जगह पे सस्ता भी होगा मेरे को नहीं पता तो मैं तो यहां पंजाब साइड में रहता है तो तो आपके कटल फिश बोन पैस पर फिश का मिल जाता है एक पिस काफी बड़ा होता है और यह हमारे बर्ट के लिए बहुत ज़्यदा असेंशल है जिससे हमारे बर्ट को नैच्रल कैल्सियम मिलता है और जो मैं होता है था बीक एक्स्ट्र बढ़ जाते हैं वह इससे भी नहीं होगा फॉर्थ पॉइंट पर आते हैं कैल्सियम ब्लॉक और मल्टी विटामिन कैल्सियम ब्लॉक कैल्सियम भी हमारा एक बर्ट के लिए बहुत है कैल्सियम ब्लॉक भी मार्केट के बना हुआ कभी भी आप कैल्सियम ब्लॉक बनाने का तरीका है कैल्सियम ब्लॉक बनाने का हमारा तरीका है कि हमें पे रगडे बना रहे हैं तो आप कम से कम 200-300 ग्राम चुना ले ले और 10-12 अंडों के छिलकी को मैश कर दें अच्छे से पाउडर फॉर्म में बना दें वह भी डाल दें और जो केटल बोन फिस्ट का पाउडर थोड़ा से लेकर आप वह भी डाल दें और से मिक्स करके कटोरी के अंदर रख दें इसके अपर आप कहेंगे तो मैं सैपरेटर वीडियो भी बना दूंगा इधर आप कहेंगे तो मैं अपने कल्सियम ब्लॉग कैसे बना दें तो मैं इसके अपर भी एक सैपरेटर वीडियो ना दूंग बस आप कमेंट बॉक्स में क च्णिन के रहने स्काद से साथ डिटामीन हें वाइटमीन E वेक्तमिन B12 वाइटमीन डीटरी बहुत 27ग विटमीन होना ऑप बाइड्ामीन विटामीन हमरी मैक्ते बहुत एसल्सेंसिल होते हैं यहाम यहार को किसी cycling भी पैट्ट सुर्पर को यहाँ जाएगी 1023 दिवांगी कि चोटा पहक वर कर सकते हैं रहते हैं जो हमें अपने पानी के इंदर मिल के देने होते विद्व को एक लीटर पानी में पांच एमल अपने बर्ट को मिलाकर देनी होती है और लाश्ट पॉइंट के उपर आते हैं जो हमारे लाश्ट टॉपिक है इसको आप हमेशा अपने बर्ट के केज में जरूर रखें यह हमारा पॉइंट आता है मुलताने मिट्टी जो हमें किसी भी बढ़ जाती है उस वह भी नहीं होगा हमारे बर्ट को और आप देख सकते हैं यह मेरा पेर है जो जिसने दो चिक्स हैच कर आया भी एक पेर है बाकी की प्रेयर में फुल ब्रीडिंग प्रोग्रेस आपको जरूर जल्द ही दिखाऊंगा उसे देखना है तो आपको इस वी वीडियो में किसी और न्यू टॉपिक के साथ तब तक लिए अपना ध्यान रखें थैंक्स फॉर वाचिंग बाइबाइबाइब